महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के परिणाम में साफ हो गया कि महायुति ही उस राज्य पे शासन करेगी। महाअघाड़ी की ऐसी हवा थी, ऐसा लगा मानो बहुत बड़ा कमाल करेंगे, लेकिन महायुति ने, बीजेपी अलायंस ने ऐसी कमर तोड़ी कि आज राहुल गांधी भी एक शब्द बोलने से सकुचा रहे हैं। लेकिन अब सवाल है कि महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में ऐसा क्या हुआ कि जो बीजेपी को भरोसा नहीं था कि हम ऐसे जीत जाएंगे या ऐसा प्रचंड जीत, ऐसा कुछ परिणाम आ जाएगा, वो आज सामने आ गया। ऐसा क्या हो गया, अंदरूनी बातें क्या है? ऐसे में इसी मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार, जिन्होंने पत्रकारिता जगत को एक लंबा वक्त दिया, अर्जुन देशप्रेमी सर हैं, उनका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला सवाल कि विधानसभा चुनाव महाराष्ट्र की देखे तो ऐसा लगा कि जो कांग्रेस अलायंस है बहुत कुछ कर जाएगी, इस बार तो बहुत बड़ी हवा आने वाली है, एकनाथ शिंदे बीजेपी बिल्कुल इसमें बह जाएंगे, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि बीजेपी अलायंस इतने बड़े मार्जिन से जीत गई और कांग्रेस सिमट गई?
देखिए, एक बहुत पुराना सिद्धांत है और साइंटिफिक है। प्रत्येक क्रिया की प्रतिक्रिया होती है और बराबर प्रतिक्रिया होती है।
जी।
ये साइंस का रूल है। जिस तरह से मुस्लिम मतों के लिए सारे दलों ने, महायुति को छोड़ के जो बाकी दल हैं, उन्होंने जिस तरह से मुस्लिम वोटों के लिए काम किया, जिस तरह से उन्होंने अपने को दिखाया कि हम तो मुस्लिम वोट ही हमें चाहिए, उनको हिंदू वोटों की परवाह नहीं थी।
हम्म। हम्म। इन, अ, कांग्रेस अलायंस को, हम्म।
कांग्रेस अलायंस को, इंडी अलायंस को।
जी।
तो जब एक तरफ से उन्होंने ये काम किया तो उसकी प्रतिक्रिया हुई और प्रतिक्रिया स्वरूप जो ध्रुवीकरण हुआ, उस ध्रुवीकरण के कारण इंडी गठबंधन साफ हो गया। देखिए, महाराष्ट्र में ही नहीं पूरे देश की भी बात करें तो 20% से नीचे ही है जो अल्पसंख्यक समुदाय जिसको बोलते हैं, हालांकि वो अल्पसंख्यक नहीं है, अल्पसंख्यक होता है लेस देन 1%, लेकिन जो 20% है, 17% है, 16% है, 12%, उनको भी ये अल्पसंख्यक बोलते हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल।
उनके वोटों के लिए सब लोग लड़ेंगे तो जाहिर है कि उसकी प्रतिक्रिया में हिंदू वोटों का ध्रुवीकरण हुआ होगा और वो हुआ।
जी।
और ये बिल्कुल साफ दिख रहा था महाराष्ट्र में कि हिंदू वोटों का ध्रुवीकरण हो रहा है। वो इसलिए भी हुआ कि जो हिंदू हृदय सम्राट थे बाला साहब ठाकरे, उनके बेटे भी इंडी गठबंधन में जाके और वो मुस्लिमों के लिए ढेर सारी चीज़ें करने का वादा करके आ रहे थे गुपचुप तरीके से।
जी।
नोमानी जी का तो सामने ही आ गया कि उन्होंने 16 सूत्री मांग रख दी, उस पर कांग्रेस ने हामी भर दी।
हम्म। हम्म।
तो जब हिंदू ये देख रहा था कि भाई हमें तो कोई पूछ ही नहीं रहा है, हमें तो सिर्फ एक आदमी पूछ रहा है, बीजेपी, तो उसको लगा कि बिल्कुल सही बात है, हम बटेंगे तो कटेंगे।
हम्म। जी।
तो
मतलब जो बीजेपी का नारा रहा, जो लगातार ये बोलते रहे, कई बड़े बड़े नेता गए और उन्होंने कहा कि बटोगे तो कटोगे, और ये काम आ गया महाराष्ट्र चुनाव में।
जी यही काम आया।
जी।
बहुत से लोग बहुत सी बातें कर रहे हैं कि इस कारण से जीते, उस कारण से जीते, लेकिन जो सबसे बड़ा कारण और मेरे हिसाब से जो अस्सी फीसदी जो चीज़ काम आई, जैसे जीत में सौ परसेंट का कोई फैक्टर हो तो अस्सी परसेंट काम जो है सिर्फ बटोगे तो कटोगे, क्योंकि उसको दिख रहा था कि भाई यदि नहीं आई बीजेपी, महायुति नहीं आई तो फिर हमें तो कोई पूछेगा नहीं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
जब हमें कोई पूछेगा नहीं तो हम कहाँ जाएंगे? ये तो सब जो है मुस्लिमों के लिए काम करेंगे, हिंदुओं के लिए काम कौन करेगा? तो वहाँ जाति लोग भूले और एक तरफ से एक तरफा वोटिंग हुई।
हम्म।
इस एक तरफा वोटिंग की आप उसका परिणाम आप देखिए, इतनी सीटें कभी मतलब जब से महाराष्ट्र में चुनाव हुए हैं पहली बार ऐसा हुआ कि विपक्ष को अपना विपक्षी दल का नेता बनाने लायक भी सीटें नहीं मिली।
हम्म। जी।
उनतीस सीटें चाहिए और शिवसेना उद्धव गुट को मिली बीस सीटें।
जी।
तो ये बिल्कुल ये यही सबसे बड़ा फैक्टर था। बाकी जो फ्री बीज है, फ्री बीज तो सब दे रहे थे, फ्री बीज का उतना असर नहीं था, लाडली बहना का थोड़ा सा असर था, लेकिन सबसे बड़ा कारण यही था, बटोगे तो कटोगे।
ना। हम्म। बटोगे तो कटोगे। अब क्योंकि बटोगे तो कटोगे जैसी बात बात कहते हैं तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath भी याद याद आ जाते हैं, क्योंकि उन्होंने इसको और ज़्यादा कहते हैं झंडा लहरा दिया उन्होंने। अब उत्तर प्रदेश में आने वाले समय में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव आपने देख लिया, इसमें सक्रियता अगर बात करें तो akhilesh yadav सक्रिय दिखे, उनकी भूमिका पर आपका क्या कहना, आपका क्या अनुभव है?
देखिए, एक चीज़ जो बिल्कुल साफ दिख रही है, आने वाले समय में akhilesh yadav खत्म हो जाएंगे।
जी।
ये मैं बहुत सोच समझ के बोल रहा हूँ। ये इसलिए भी बोल रहा हूँ कि अगर akhilesh yadav नहीं सुधरे, इन्होंने अपनी विचारधारा नहीं बदली, इन्होंने बिल्कुल, तो ये खत्म हो जाएंगे।
हम्म। akhilesh yadav ने
जिस
कौन सी विचारधारा की बात कर रहे हैं और आप बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे रहे हैं कि akhilesh yadav खत्म हो जाएंगे, कैसे खत्म हो जाएंगे?
जी जी बिल्कुल, हाँ जी, मैं आपको बता देता हूँ, बिल्कुल साफ साफ दिख रहा है।
जी।
अभी जो वोटिंग हुई, नौ सीटों में से सात सीटें akhilesh yadav हारे हैं उपचुनाव में।
UP उपचुनाव में। जी।
उसमें दो सीटें ऐसी है जो सपा की थी, जो सपा से छीन ली गई, और उसमें भी कुंदरकी की सीट जहां पे मुस्लिम मतदाता साठ परसेंट सत्तर परसेंट के आसपास हैं, वो सीट भी वो हार गए।
हम्म। जी।
ये क्या संकेत है? ये अगेन बटोगे तो कटोगे, ये नारा काम कर रहा है और ये नारा अभी हमें लगता है अगले पाँच दस सालों तक काम करेगा, ये रातों रात खत्म नहीं होने वाला है। क्यों? जैसे मैंने पहले कहा कि यदि akhilesh yadav ने अपने को नहीं बदला, नहीं बदले का मतलब वो सिर्फ एम वाई समीकरण ही सोचते रहेंगे कि हर चीज़ में मुसलमानों के लिए काम करो, सिर्फ मुसलमानों के फेवर में बयान दो, सिर्फ मुसलमानों के तुष्टिकरण के लिए काम करो, मुस्लिम मतदाताओं को ही लुभाओ, तो उसमें होगा क्या?
जी। हम्म।
जैसे महाराष्ट्र में हुआ वैसे ही UP में भी पोलराइजेशन होगा। दूसरी चीज़, एक चीज़ और देखिए, अभी संभल में जिस तरह के बयान आ रहे हैं akhilesh yadav के, क्या वो हिंदुओं को कहीं से भी खुश कर सकता है?
जी।
नहीं करेगा।
हम्म।
बटोगे तो कटो कटोगे का नारा लोकसभा में नहीं था, ये नारा आया हरियाणा विधानसभा के चुनावों से।
हम्म। जी।
हरियाणा बीजेपी जीत गई, महाराष्ट्र जीत गई।
हम्म।
झारखंड का आप कहेंगे तो झारखंड में एक फैक्टर था आदिवासी सीटों के रिजर्वेशन का, नहीं उसमें है क्या कि वो आदिवासियों के लिए अट्ठाईस सीटें रिजर्व हैं, तो वहाँ आदिवासी अस्मिता के नाम पे वो अट्ठाईस में से सत्ताईस सीटें तो हेमंत सोरेन जीत गए और इसी चक्कर में वहाँ बीजेपी की सरकार नहीं बन पाई।
जिसे भुना नहीं पाई बीजेपी। हम्म। जी।
लेकिन बाकी UP की हम बात करें, जैसे महाराष्ट्र में एक तरफा हुआ, ध्रुवीकरण हो गया, और झारखंड में और UP में बहुत अंतर है।
जी। हम्म।
हम दो, दोनों राज्यों के लोग अलग अलग तरीके से सोचते हैं, यहाँ कोई आदिवासी वोट बैंक नहीं है।
जी।
तो अगर नहीं बदलेंगे ये अपने को akhilesh yadav, तो इनको वोट करेगा कौन? वही बीस परसेंट, अठारह परसेंट लोग।
जी।
अठारह परसेंट लोग एक तरफ होंगे और बाकी बयासी परसेंट नहीं, सत्तर परसेंट लोग भी एक तरफ होंगे, तो क्या जाएगा संदेश और कितनी सीटें फिर akhilesh yadav जीत पाएंगे?
हम्म।
ये समझने की भी चीज़ होती है।
जी जी।
कोई ज़रूरी नहीं कि हर आदमी बोल के ही व्यक्त करता है। अब क्या है, UP में जो लोग हैं, खासकर जो हिंदू समुदाय है, वो देखता है कि हमारी बात तो सिर्फ एक पार्टी कर रही है, बीजेपी, बाकी तो कोई कर ही नहीं रहा। akhilesh yadav सिर्फ मुसलमानों की बात करते हैं, राहुल गांधी मुसलमानों की बात करते हैं, इंडिया अलायंस में जितने दल हैं सब मुसलमानों की बात करते हैं।
लेकिन आपने राहुल गांधी का जिक्र किया सर, तो मुझे अ, अगर मैं याद दिलाऊं आपको और अपने दर्शकों को, आपको तो खैर बेहतर तरीके से पता होगा, कहीं ना कहीं इस बात को आप भी मानते होंगे कि राहुल गांधी ने एक सॉफ्ट हिंदू का एक गेम तो खेला है, एक एक सॉफ्ट हिंदू, मंदिर जाना हो, पूजा करना हो, ये तमाम जो चीजें उन्होंने गढ़ी है, इस पर आप क्या कहेंगे?
जी, यही तो वो गड़बड़ कर गए।
राहुल गांधी।
यदि सॉफ्ट हिंदुत्व था उनका तो उनको राम मंदिर जाना चाहिए था, नहीं गए।
हम्म। हम्म।
उसके बाद से आप एक दृष्टांत बताइए, जब किसी मंदिर में गए हों, कैमरे लेके गए हों, नहीं जाते हैं।
हम्म।
क्यों नहीं जाते हैं? क्योंकि उनको लगता है कि अगर ऐसी कोई तस्वीर हमारी आई तो अगेन मुस्लिम वोट बैंक हमसे छीन जाएगा। उनको चुनाव लड़ना होता है, सुरक्षित सीट खोजते हैं वायनाड में, जहां तीन चौथाई जो है वो नॉन हिंदू हैं।
हम्म। हम्म।
उनकी बहन प्रियंका गांधी, प्रियंका वाड्रा को जब चुनाव लड़ना होता है तो अगेन वो वहीं जाती हैं क्योंकि क्रिश्चियनिटी वोट है वो।
प्रियंका गांधी। हम्म। जी जी। हम्म।
उन्होंने तो UP में तो अपना किया नहीं, UP में तो बड़ी मुश्किल से वापस आए और वो जीते।
हम्म। हम्म।
लेकिन उस समय फिर ध्यान दीजिए, कटोगे तो बटोगे का नारा नहीं था।
रायबरेली की सीट बोल रहे हैं। हम्म।
अब कटोगे तो बटोगे का नारा चल चुका है, उस पे से एक है तो सेफ हैं, प्रधानमंत्री ने नारा दे दिया।
जी।
अब ये जो नारे हैं ये आप मानिए ना मानिए, अगर कोई हिंदू है तो एक बार उसको टच करता है।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर akhilesh yadav नहीं सुधरे, मतलब सुधरने का मतलब अपने विचारों को नहीं बदला, वो हिंदुओं से इसी तरह से हिंदुओं के खिलाफ बयानबाजी करते रहेंगे।
हम्म।
देखिए, कोई ज़रूरी नहीं कि आप सीधे हिंदू का नाम लेके बयानबाजी करिए। आप मुस्लिमों के पक्ष में बयानबाजी कर रहे हैं तो उसका मतलब है कि आप हिंदुओं के खिलाफ ही बोल रहे हैं।
हम्म।
आप सीधे शब्दों में ना कहें, लेकिन लोग इसका अर्थ ये लगाते हैं। और एक बार यदि हिंदू वोटर नाराज हो गया तो फिर जो है अखिलेश जी के लिए बहुत मुश्किल होगा।
जी। हम्म। ठीक है, यानी आप ये समझा चुके हैं दर्शकों को कि कैसे akhilesh yadav अपनी विसात, अपनी राजनीति खो रहे हैं और कहीं ना कहीं अंत की तरफ जा रहे हैं अगर विचारधारा नहीं बदले तो। चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना वक्त दिया, विश्लेषण किया और एक एक बात बहुत अच्छे से समझाया और बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया आपका।
तो।
फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन आपके साथ मुद्दों के साथ हम हमेशा रहेंगे। आपके मुद्दे, आपके सवाल और कमेंट बॉक्स खुला है, आप सवाल भी कर सकते हैं, हमारे गेस्ट हैं उनसे वो सवाल भी पूछेंगे, इसलिए आप खुले मन से सारी बातें लिख सकते हैं। बहरहाल आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, सर का बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहे।